जब हम घर बनवाते हैं तो ऐसे वक्त में आखिरी स्टेप होती है हमारे घर का कलर। अब जब हम घर के लिए कलर चॉइस करते हैं तो डेफिनेटली ये हर एक के पर्सनालिटी पे डिपेंड होता है कि उसे किस टाइप के कलर पसंद आते हैं। तो दोस्तों, जब भी आप कलर चॉइस करते हो तो आपको जो कलर चॉइस करने हैं, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आप कौन से टाइप के कलर्स घर को न लगवाएँ। घर एक ऐसी जगह होती है दोस्तों, जब आप काम से थक के घर पे आते हैं तो ऐसे वक्त में आप चाहते हैं कि घर पे आके आप रिलैक्स करें। घर का एटमोस्फियर जो है वो वार्म हो, काम हो, यानी कि आपको घर पे आने के बाद शांतता मिलनी चाहिए। तो इसमें कलर भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं दोस्तों। अगर आप बहुत ज़्यादा तड़क भड़क कलर घर को लगवाएँगे तो ऐसे वक्त में बाहर से आने के बाद आपका दिमाग पहले से ही गर्म होता है और घर पे आने के बाद और भी ज़्यादा गर्म हो जाता है। तो ऐसे वक्त में आप जो है घर के लिए कलर चॉइस करते समय आपको किन बातों का ध्यान रखना है और कौन से रूम के लिए आपका कौन सा कलर अच्छा रहेगा और किन कलर को जो है आपको अवॉइड करना है और कुछ टिप्स है दोस्तों जो कि आपके बहुत ज़्यादा काम में आएँगे जब आप मकान को कलर करेंगे तब। अब दोस्तों सबसे एक अच्छा पॉइंट कलर का ये हो जाता है, अगर बाई चांस आपको कलर अच्छा भी नहीं लगा तो आप आगे चल के उसे चेंज भी करा सकते हो, पर इसके लिए डेफिनेटली पैसे ज़रूर खर्च होते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं पोर्च की, तो पोर्च की अगर हम बात करते हैं तो पोर्च में सबसे पहले आती है सीलिंग। तो सीलिंग के लिए आपको व्हाइट कलर देना है, यानी कि घर की हर छत को आपको व्हाइट कलर देना है। व्हाइट कलर में थोड़ा सा वॉयलेट कलर मिक्स करके सीलिंग को कलर दिया जाता है, जो कि हर एक सीलिंग को दिया जाता है। जैसे कि आपके घर का बेडरूम हुआ, हॉल हुआ, किचन हुआ, इन सभी रूम के सीलिंग को आपको यानी कि छत को व्हाइट कलर देना है। और पोर्च का अदर जो पोर्शन होता है उसमें टाइल होते हैं और एक्सटर्नल कलर होता है। तो आते हैं दोस्तों हमारे हॉल की तरफ। अब जब भी आप हॉल में आते हैं तो हॉल ऐसा रूम होता है आपके घर का जिसमें सबसे ज़्यादा लोग आते जाते हैं, यानी कि आपके मेहमान आएंगे तो हॉल में आते हैं, उसके बाद में हॉल से ही निकल जाएंगे। तो ऐसे वक्त में आपका कलर जो है न सिर्फ आपकी चॉइस पे होता है, डेफिनेटली अदर लोगों को भी कंफर्टेबल हो उस हिसाब से होना चाहिए। खास करके हॉल में दोस्तों आपको किसी भी प्रकार के डार्क कलर का इस्तेमाल नहीं करना है। हॉल में आप जितना लाइट कलर रखेंगे उतना अच्छा दिखेगा। खास करके ivory, light yellow, cream, mid pink, pearl white, light blue, beige, grey, grey में भी लाइट ग्रे, इन तरह के कलर का आप इस्तेमाल कर सकते हो। खास करके येलो कलर भी हॉल में अच्छा दिखता है। तो ये तो हो गई दोस्तों हॉल की बात। कुछ लोग टेक्सचर करा लेते हैं हॉल में, तो ये भी एक अच्छा पॉइंट हो जाता है। कौन सी वॉल डार्क करनी है या फिर नहीं करनी है उसके बारे में हम एंड में देखेंगे। तो दोस्तों अगला हमारा रूम आ जाता है, वो है घर का किचन। अब किचन के लिए आप जो कलर अवेलेबल है इसमें आप थोड़ा सा डार्क जा सकते हैं कंपेयर टू हॉल। तो वहां पर आप pastel green, pink, candy shade, उसके बाद में लाइट ऑरेंज, ब्लू, इन टाइप के कलर का आप इस्तेमाल कर सकते हो। एक्चुअल में ये कलर्स होते हैं ये न सिर्फ आपके घर की शोभा बढ़ाते हैं, बल्कि जो लाइट होती है उनका अच्छा रिफ्लेक्शन आपके घर में देते हैं, यानी कि अच्छा उजाला भी आपके घर में आपको मिल पाता है। दोस्तों अगला रूम है जो कि है बेडरूम। अब बेडरूम में आप थोड़े बहुत एक्सपेरिमेंट आपके हिसाब से कर सकते हो। अब दोस्तों जब भी आप रूम के लिए कलर चॉइस करोगे तो दो चीजों का आपको ध्यान रखना है। एक तो आप लाइट कलर, उसके बाद में वार्म कलर अगर आप अपने घर के लिए चॉइस करेंगे तो ये आपके लिए अच्छी बात हो जाएगी। अगला रूम है दोस्तों हमारे घर का बेडरूम। अब बेडरूम में आप अपने हिसाब से एक्सपेरिमेंट कर सकते हो। वहां पर आप अगर कलर की बात करेंगे तो pink, yellow, sky blue, light grey, बीच, बहुत सारे टाइप के कलर जो है आप डेफिनेटली चॉइस करके देख सकते हो। अगला पॉइंट है दोस्तों हमारे घर का, जो कलर आपको अवॉइड करने हैं। सबसे मेन आपको ध्यान में ये चीज रखनी है दोस्तों, फ्लोरोसेंट कलर यानी कि जिसे नियॉन कलर कहा जाता है, इन टाइप के कलर को आपको डेफिनेटली अवॉइड करना है। आप ये जो कलर स्क्रीन पे देख रहे हो दोस्तों, ये कलर जो होते हैं ये बहुत ज्यादा ब्राइट होते हैं। ब्राइट होने की वजह से आंखों में ज्यादा चुभते हैं। ऐसे कलर को अगर आप थोड़ी ज्यादा देर तक अगर घूर के देखते हैं तो ऐसे वक्त में आपका सरदर्द भी हो सकता है, इसीलिए आपको इन कलर को डेफिनेटली अवॉइड करना है। अगला पॉइंट ये है दोस्तों, हाल फिलहाल में कुछ लोग क्या करते हैं, तीन वॉल जो है उन्हें लाइट कलर में रखते हैं और एक वॉल को जो है डार्क कलर में रखते हैं। डेफिनेटली ये दिखने में अच्छा दिखता है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जो तीन वॉल होंगी उनका कलर जो है वो लाइट होना चाहिए और एक ही वॉल का डार्क होना चाहिए। और जहां पर आप डार्क वॉल लेने वाले हो तो वहां पर किसी भी प्रकार की ओपनिंग नहीं होनी चाहिए, यानी कि वहां पर खिड़की या फिर दरवाजा ऐसी चीज नहीं होनी चाहिए जिससे कि वो दिखने में अच्छा दिखता है। यानी कि अगर एक कोई प्लेन वॉल है तो ऐसे जगह पे ये दिखने में अच्छा दिखता है। जितना हो सके दोस्तों इस चीज को ट्राई करने की कोशिश कीजिए। पर अगर आपके रूम में हर जगह पर ओपनिंग है तो आप खास करके जहां पर सिंगल विंडो है जो कि बीचों बीच आती है, ऐसे जगह पे भी डार्क वॉल करते हैं तो ये भी दिखने के लिए अच्छा दिखेगा। पर जितना पॉसिबल हो सके उतना प्लेन वॉल पर करने की कोशिश कीजिए, जहां पर आप आगे चल के कोई फ्रेम्स वगैरह लगाते हैं तो भी दिखने में अच्छा दिखता है। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर दोस्तों, अगर आप डार्क कलर का इस्तेमाल करते हैं तो ऐसे वक्त में आप उस कलर को देख के इरिटेट तो हो जाते हो, उसके बाद में आपका रूम जो है उसका साइज भी छोटा दिखने लगता है। आप थोड़े से लाइट कलर का इस्तेमाल करते हो तो ऐसे वक्त में आपका रूम का साइज जो है वो अच्छा खासा बड़ा दिखने लगता है। तो अगेन ये एक बेनिफिट आ जाता है। और एक पॉइंट मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा, पेंटर जो आपको शेड कार्ड दिखाते हैं वहां पर जो कलर होते हैं वो एकदम छोटे छोटे होते हैं और बहुत ज्यादा प्रमाण में उसमें कलर शेड होते हैं, जिनको देख के डेफिनेटली हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा कलर कहाँ पर देना है ये हमें पता नहीं चल पाता। तो इसके लिए सिंपल क्या कर सकते हैं, और तो और क्या हो जाता है दोस्तों, वो जो शेड कार्ड होता है उसमें कलर बहुत ही छोटे प्रमाण में होता है। इसके लिए कोई भी एक्सपीरियंस व्यक्ति बता सकता है, पर कोई मकान बनाने वाला डायरेक्टली नहीं बता सकता कि ये कलर पूरे रूम को किस तरह से दिख सकता है। देखिए दोस्तों, आप क्या कर सकते हैं, इसके लिए आपको एक सिंपल आइडिया मैं देता हूँ। आप कहीं पर भी रहते हो, जो कलर आपको पसंद आते हैं तो डेफिनेटली आप उन कलर को जो है चॉइस कर सकते हैं शेड कार्ड के ऊपर। हाँ, थोड़ा सा उन्नीस बीस हो सकता है, बट डेफिनेटली इससे आपका कलर एक्यूरेसी आने में आपको जरूर मदद मिलती है। तो दोस्तों ये पॉइंट्स थे जो कि आपको कंसिडर करने चाहिए जब भी आप घर को कलर देते हैं तब। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए और चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो दोस्तों तो क्या कर रहे हो, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक जरूर कीजिए। और आपके कोई अनमोल सवाल या फिर सुझाव हो या फिर आप अपने घर के लिए कौन सा कलर देना पसंद करेंगे, डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिए। और हाँ, ये वीडियो आपको बहुत ज्यादा ही अच्छी लगी हो तो जरूर इसे शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। तो मैं मिलूंगा आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।